इधर केंद्रीय मंत्री Giriraj Singh ने ओवैसी पर निशाना साधते हुए कहा कि ओवैसी देश की सामाजिक समरसता बिगाड़ने की कोशिश कर रहे हैं।
ओवैसी भारत के सामाजिक समरसता को छिन्न भिन्न करना चाह रहे हैं, तोड़ना चाह रहे हैं। ये बयान नहीं है बल्कि गाली दे रहे हैं भारत के सनातन को। मैं कहूंगा कि ये ओवैसी वही हैं जो पूरा परिवार जहर उगलते हैं भारत के सनातन पर, भारत के हिंदुओं पर। ये ओवैसी अगर 1947 के पहले होते तो ये सुपर जिन्ना होते, और आज के भी ये सुपर जिन्ना बनने की कोशिश कर रहे हैं।
ओवैसी के ट्वीट पर कांग्रेस एमएलसी दीपक सिंह का कहना है कि ओवैसी जो ट्वीट करते हैं उन्हें बीजेपी लिख कर देती है।
ओवैसी जी के बयान में और भारतीय जनता पार्टी के बयान में बड़ी समानता होती है। मेरा सवाल ओवैसी जी से है कि ओवैसी जी को ये बयान प्रेरित कहाँ से हुआ? ये बयान भारतीय जनता पार्टी के दफ्तर से लिख के आते हैं या उनके खुद के होते हैं? मेरा खुद उनसे सवाल है। भारतीय जनता पार्टी और ओवैसी एक सिक्के के दो पहलू हैं। जो मुद्दे, असल मुद्दे उत्तर प्रदेश के हों या हिंदुस्तान के हों, चाहे महंगाई का मुद्दा हो, भ्रष्टाचार का मुद्दा हो, जब उससे ध्यान भटकाना होता है तो भारतीय जनता पार्टी को ओवैसी याद आते हैं।
यूपी में राज्यसभा की 11 सीटों पर हो रहे चुनाव को लेकर आज से नामांकन की प्रक्रिया शुरू हो गई है। उत्तर प्रदेश में राज्यसभा की 31 सीटें हैं, जिनमें से 11 सीटें खाली हो रही हैं। आज से नामांकन शुरू हो चुका है जो 31 मई तक जारी रहेगा। 1 जून को नामांकन पत्रों की जांच होगी, जबकि 3 जून तक नाम वापस लिए जा सकेंगे और 10 जून को सुबह 9 बजे से शाम 4 बजे तक राज्यसभा चुनाव के लिए वोटिंग होनी है। आज नामांकन के पहले दिन किसी भी प्रत्याशी ने पर्चा नहीं भरा, लेकिन समाजवादी पार्टी की तरफ से 12 नामांकन पत्र खरीदे गए हैं, जबकि भाजपा की तरफ से 5 और 2 निर्दलियों ने नामांकन पत्र खरीदे हैं। तो आपको बता दें, 3 जून को नामांकन वापसी का आखिरी दिन है। 1 जून तक नामांकन किए जा सकेंगे और 10 जून को राज्यसभा का चुनाव होगा। विधानसभा में 125 सदस्यों वाले समाजवादी गठबंधन ने भी राज्यसभा के लिए अपनी रणनीति बनानी शुरू कर दी है। सपा ने सियासी गुणाभाग और जातिगत समीकरण को देखते हुए राज्यसभा के लिए अपने संभावित उम्मीदवारों के नामों पर मंथन शुरू कर दिया है। विधानसभा में सपा गठबंधन की संख्या को देखते हुए राज्यसभा की 3 सीटों पर जीत तय है, लेकिन पार्टी की तरफ से राज्यसभा के लिए दावेदार भी कई हैं। लेकिन तमाम नामों में से जिन 4 नामों की सबसे ज्यादा चर्चा है वो है सपा अध्यक्ष की पत्नी डिंपल यादव, पार्टी के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष किरणमयी नंदा, इसके अलावा सपा गठबंधन की सहयोगी आरएलडी के अध्यक्ष जयंत चौधरी और पिछली बार सपा के समर्थन से राज्यसभा पहुंचे कांग्रेस नेता कपिल सिब्बल। इन चारों नामों के अलावा भी राज्यसभा भेजने के लिए कई और नामों पर सपा में मंथन जारी है, लेकिन फिलहाल ये 4 नाम सबसे आगे चल रहे हैं।
आगे बढ़ते हैं। 4 जुलाई को खाली हो रही राज्यसभा की सीट के लिए उत्तराखंड में 10 जुलाई को मतदान किया जाना है। भाजपा ने राज्यसभा की सीट के लिए प्रत्याशियों का पैनल बनाकर केंद्रीय हाईकमान को भेज दिया है, जिस पर आखिरी मोहर हाईकमान को ही लगानी है।
2 दिन में केंद्रीय पार्लियामेंट्री बोर्ड की जैसी बैठक होगी, केंद्रीय पार्लियामेंट्री बोर्ड किसको यहाँ से राज्यसभा के प्रत्याशी के रूप में चयन करता है, वो सारी शक्तियाँ केंद्रीय पार्लियामेंट्री बोर्ड के पास है। स्टेट ने जितने नाम हमारे पास आए थे प्रमुखता से, वो सारे नाम भेज दिए।
89 मामलों में जमानत मिलने के बाद सपा विधायक आजम खान जेल से तो बाहर आ गए, लेकिन आजम खान के सपना कहीं जाने वाली मौलाना मोहम्मद अली जौहर यूनिवर्सिटी पर योगी सरकार के बुलडोजर का डर अभी भी बरकरार है। इसलिए अपनी जौहर यूनिवर्सिटी को बचाने के लिए आजम ने सुप्रीम कोर्ट में अर्जी लगाई थी और इस मामले में तुरंत सुनवाई की जाए, जिसे सुप्रीम कोर्ट ने स्वीकार कर लिया है। और अब इसी हफ्ते जौहर यूनिवर्सिटी मामले में सुनवाई होगी। आपको बता दें, शत्रु संपत्ति पर कब्जा करके उसे जौहर यूनिवर्सिटी में मिलाने के मामले में हाईकोर्ट ने आजम खान को अब जमानत दी थी। तो ये शर्त रखी थी कि आजम को 13 हेक्टेयर जमीन जिला प्रशासन को वापस करनी होगी। इस तरह इस 13 हेक्टेयर शत्रु संपत्ति की जमीन पर जौहर यूनिवर्सिटी की 2 इमारतें और यूनिवर्सिटी का गेट बना है, जिस पर कभी भी बुलडोजर चल सकता है। ऐसे में अब जौहर यूनिवर्सिटी को बचाने की आजम खान की सारी उम्मीदें सुप्रीम कोर्ट पर जाकर टिकी हुई हैं। उधर आजम खान के सदन में ना बैठने पर सांसद एसटी हसन ने सफाई दी है। उन्होंने कहा, आजम खान सपा ही नहीं बल्कि देश के बड़े कद्दावर नेता हैं। उनके साथ जो कुछ हुआ वो किसी से छिपा नहीं है। हिंदुस्तान के नेता उनसे मिलना चाहते हैं, उनके पास सदन में बैठने का समय नहीं मिल पाया होगा। हो सकता है किसी बात से नाराजगी हो।
आजम खान साहब समाजवादी पार्टी के ही नहीं बल्कि देश के बहुत बड़े कद्दावर नेता हैं और जो कुछ भी पिछले दिनों उनके साथ हुआ है वो किसी से छुपा हुआ नहीं है। उसके अलावा उनके ऊपर जितने मुकदमे हैं वो भी एक लीगल बर्डन उनके ऊपर बहुत ज़बरदस्त है। उन सब को सुलझाने के लिए और पूरे हिंदुस्तान से तमाम नेता लोग उनसे मिलना चाहते हैं, तो उनके पास इतना टाइम नहीं मिल पाया होगा कि वो सदन में बैठें। देखिए, उनका बड़ापन है कि उन्होंने अदना सा कार्यकर्ता बता दिया। देश ही नहीं दुनिया जानती है वो कितने बड़े नेता हैं और कितने बड़े कार्यकर्ता हैं। हो सकता है किसी बात से नाराज़गी हो, लेकिन जहाँ सब लोग होते हैं घर के अंदर भी एक दूसरे से मनमुटाव हो जाता है।